हमश्कार दोस्तों एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिको सर्जिकल नर्स में आज हम लेकर आए नर्सिंग कॉम्पेटिशन एक्जाम का एक इंपोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है बर्न बर्न से कई क्यूशन एक्जाम आते हैं तो बने रहे हमारे साथ अंतक और देखते रहें मेडिको सर्जिकल नर्स तो चलिए टॉपिक के स्वाथ करते हैं सबसे पहले हम बर्न की डेपनेशन के बारे में पढ़ते हैं इस दर ट्रांफर ऑप एनर्जी फ्रॉम वन सोर्स तो अनदर विच लीड़्स तो टिशू डेमेज डिस्ट्रक्शन प्रोटीन दी निट्रलाजेशन और आइउनाजेशन ऑप कंटेंट बर्न की जो डेपनेशन है उसके अंदर लिखा गया है कि बर्न का मतलब होता है कि एनर्जी का एक सॉर्स से दूसरे सॉर्स में ट्रांसर होना जो क्या करता है कि आगर टिशू को डेमेज कर सकता है उसमें डिस्टरक्शन कर सकता है protein को de neutralize और content को ionize कर सकता है इसको burn का गया है tissue damage किसी इस कांट से भी हो सकता है burn के अंदर thermal जो burning होती है या chemical burning उसके कारण tissue damage होना burn करलाता है आगे देखिए classification of burn injury based upon the depth जो हम burn की जो classification करेंगे वो burn के जो depth है या गहराई के तुलना पर करेंगे कि फर्स्ट देखें दोस्तों फर्स्ट डिग्री बर्ण classification यहाँ पर हम करेंगे इसके इनदर मारा जो फर्स्ट classification है वो है फर्स्ट डिग्री बर्ण के अंदर include होए superficial partial thickness और होता है superficial partial thickness स्परफीशली जो layer होती है skin की वह partially thickness जो उसके है वो burn के इंदर includes होगी बंढ हो जाएगी मैंली इन्वाल्स एपिडर्मेश लेयर एक्जामपल संबंड संबंड का यहां पर एक्जामपल दे रखा है कि जो फर्स्ट डिगरी बढ़ने वो मैंली संबंड के करण होता है और इसके अंदर जो मारी जो इसके लेयर होती है अपने जो की वुड्स का जो होगा फिंग इन उसका और वहोठी का रौग और पहुत ही पेन फोल रहे गा क्योंकि जोस्परिस्ट जो लेयर होती है अंदर इस दोस्तों कि इसके अंदर आपको जो देखा जाएगा देखा जाएगा एपीडर्मिस लॉंग विद अपर एंड डीपर पॉर्शन ऑप दर डर्मिस यहां पर जो मारे गाट एपीडर्मिस इनके साथ इंक्लूट रहेगा बर्ण में और साथ ही साथ सबसे उपर की और जो पॉ लिक्वीड या होट लिक्वीड वाटर होट वाटर भी मान सकते हैं इसकाल जो भी गरम पानी से या केमिकल से बर्न होते हैं वह सेकिंड डिग्री बर्न के अंदर इंक्लूट होंगे इनका जो गाव होगा दोस्तों वह रहेगा वाइट टू पिंक और रेड इन कलर जो कि अभी तक हम नर्व रूट्स तक नहीं पहुच पाए हैं तो यहां पर भी जो वूंड रहेगा वह बहुत ही पैन भूल रहेगा यह चीज़े दोस्तों ध्यान से आप लगा के पढ़िए क्योंकि बर्न एक इसा टोपिक है जिसमें कॉम्पिशन एक्जाम के अंदर बहु भी वह बर्ण होती है इसके अंदर इंक्लूड होता है एपिडर्मिस डर्मिस सब्सक्राइब टीशू एंड इवन डिपर टीशू विल भी अफेक्टेड तर्ड डिग्री बंड के अंदर जो हमारी इसवर फिश्यल लेर एपिडर्मिस और सब्सक्राइब इस टीशू यह को भी इसके अंदर इंक्लूड वह जाता है एंड इवन डिपर टीशू विल भी अफेक्टेड जो हमारे टीशू है जो की घहराई में है वह भी अफेक्ट होते हैं इन थर्ड डिग्री बंड इट इस पैनलेस विकोज नर्स आज कंप्लेटली डिस्ट्रोइड इसके अंद जो भी यहां पर थर्ड डिग्री बंड के अंदर पेशेंट होगा वो फ्लैम यानि की आग से जलावा होगा या इलेक्ट्रिकल बर्न होगा उसके अंदर तो उसके अंदर क्या है कि सबसे डीप जो हमारे लेर होती है वहाँ तक डेमेज हो जाती है एपिडर्मिस डर्मिस स अंदर सबकुटिनिस टिशू एन्वाल होता है किसके अंदर डर्मिस अंवाल होती है तो यहां पर जो आप लोग्ल देखिए यह भी पूचा जाता है कि कौन से डिक्री रिट रगेंड के अंदर जो वनड रहेगा या पेन रहेगा मारा पेन लेस रहेगा दिए देखे दो दोस्तों नेक्स्ट देखिए वाइट टू चैर्ड यहां पर जो पेशेंट का जो वूंड रहेगा वो बिल्कुल वाइटिस हो जाएगा विकोज अब बिलेट सप्लाई इंपेड्मेंट लिटल और नो पैन यहां पर पैन रह भी सकता है क्योंकि कुछ नर्व मान लीजिए बच गई है तो वहां से पैन बिल्कुल थोड़ा हो भी सकता है और बिल्कुल पैनलेस भी पेशेंट रह सकता है नेक्स देखें दोस्तों यहां पर सबस्क्राइव करना है कि पैसेंट का जो डी बन हुआ है वह कितना पर अब इसलों हम यहां पर प्र यूज़ करेंगे उसका नाम है रूल उन तो हमयों आहाँ चैनलि के यहां पर किया जाता है दोस्तेश wyक करकर दो आप यह इसका एंटीर पार्ट है पॉस्टीर एंटीर के आंदर कितना परसेंट अगया है इसके बाता गया है उसके बारे भारे में यहां पर बताया गया है। पॉर एन हाफ एन पॉर एन हाफ हेड यानि की जो 9% वह जो हता है हमारा हेड के लिए count किया जाता है 9% anterior upper chest 9% posterior upper chest 9% lower abdominal anterior और posterior lower abdomen 9% जो हमारे four arms होते हैं दोस्तों ये anterior और posterior मिला के 9% होते हैं जनेटल एरिया है उसको 1% calculate किया जाता है और जो legs हैं anterior और posterior मिला के 18 और 18 बहुत 36 count किया जाता है इसी तरह बच्चों के अंदर कुछ difference होता है दोस्तों जैसे कि बच्चों के अंदर head जो है head और neck उसको 18% evaluate किया जाता है या मना जाता है पेशेंट जो बच्चा है उसके anterior side with chest and abdominal 18 और back side में 18 मना जाता है 9% इसके यहाँ पर four arm count किया जाता है anterior और posterior और यहाँ पर जिसका genital area है दोस्तों वो वन परसेंट किया जाता है count और legs जो है वो anterior posterior posterior करके 13.5% यहाँ पर इसके मना जाता है इसी को याद रखना है दोस्तों आपको इसी के ही उपर किशन पुछे जाते हैं अगर आपके दिमाग में यह जो डाइग्राम से यह क्लिक हो जाते हैं तो एक्जाम के अंदर आप इनको राम से कोई भी क्यूशन स्वाल कर सकते हैं नेक्स देखिए बोडी रेस्पॉंस टू बर्न इंजरी अब देखिए पेशेंट बर्न हो चुका है पेशेंट का जो बोडी सर्फेस एरिया आपने एवल्यूट कर लिया है लेकिन जो इंजरी हुई बर्न की वो बोडी के उपर क्या अफेक्ट करेगी देखें दोस्तों मॉस्ट कॉमन यहां रखना आपको बर्न के अंदर जो पेशेंट है वो हाईपोलमिक शोक के अंदर चला जाता है पेशेंट के जो अंदर जो फ्लूट से उसकी अंदर उसमें हो जाता है तो ूट्य वो बहुतों इस सिंग्निफिकंट डिएं मिशन कार्षट ऐप यहां पर कागा है कि हाई पेशेंट का जो का आपूट है जो जो का डिए आउपड़़् आउट्पूट है वह डिकष्ट हो जाएगा और जो बीप वो भी वॉल हो जाएगी सिद्ध अंदर का गया है कि जो भी हमारे कैपिलरी इंटेग्रिटी है वो उसमें जो फ्लूट्स होगा वो सिफ्ट होगा इंट्रा सेलुलर टू एक्स्टा सेलुलर उसके कारण क्या होगा दोस्तों जो बर्न इंजरी एरिया है वहाँ पर जो हमें एडीमा देखने को मिलेगा फ्लू और जो पर नयाशिया है वहाँ पर जो नेंव सेलों क् कम्रेश होने की कारण वादर इंट्रफयेक्क अफेक्ट होती है तो वहान पर जो प्रोसीज़र ऑफ चोईर्थ रहे ब拜拜 STEREOTOMY . यहाँ पर मैं बोलना जायँ को कि आपको यह जो चीज है बहुत ही इंपोर्टेंट है STEREOTOMY जो है उसके इंदर हमें हमें एक सर्जीकल upfront अचनलर है कुछ है मृपत मिशृट है मुचमन जूंच काल स्पर्ड़ से हौन जूंच हो है के एस्टिरूटोमी की जाती है डिउ टीशू डैप्थ शीरंब पॉटेशन विल बी एलिवेटेड एंड सोडियु विल लेवल ऑफ फॉल टीशू डैथ होगी ड्यूटू बर्ण के कारण जो टीशू डैथ होती है उसके करण जो शीरंब पॉटेशन है वह बढ़ जाता है और सोडियम लेवल जो है वो डिग्रीज हो जाएगा नेक्स देखे जोस्तों डू टू हाइपो लीमिया एंड ब्लश लो ब्लड लॉस हेमेटोक्रेट वैल्यू विल बी एलिवेटेड जो हमारे ब्लड के अंदर हेमेटोक्रेट लेवल वेल्यू रहेगी वह हमारी बढ़ ज जाएगा तो जो किड्नी है वहाँ पर ब्लड फ्लो डिक्रीज होने के कारण जो यूरीन आउट्वूट होगा वो भी रिड्यूज हो जाएगा दोस्तों लोस ऑप स्कीन इंटेग्रेटी लेड्स तो इंपैड थर्मो रेगुलेशन पेशेंट की जो स्कीन है वह उसकी इं इंदर बन से एक सवाल हमेसा पूचा जाता है और वह सवाल होता है फॉर्मूला रिप्लेश्मेंट के लिए जो फॉर्मूला यूज किया जाता है उससे कहीं पार कुछा जाता है नेक्स्ट देखें यहाँ पर जो सबसे मॉस्ट और इंपोर्टेंट फॉर्मूला रेता है जो कहीं बाहर पूचे जाता है और हर बाहर इसी फॉर्मूले को यूज करके कहीं आप आराम से फॉर्मूड रिप्लेश्मेंट निकाल सकते है बर्नवाल पेशेंट के लिए और बाह्त करेंट यहाँ पर पार्कलंड वैस्ट फॉर्मूला निकेंग लखेंगेल एंटम्हर रेता है के लिए वेट इन कजी पेशेंट का जो बोडेट है वह केजी के अन्DER कितना है वह यहां पर कांट के जाएगा into percentage of total body surface episode day cure-studов सब्सक्राइब यहांपर जो since percentage of total body surface area burn है यह भी यह जो हमने खर्री की थी उसके अन्धर से हमें कांट करना है जो हमने यहां पर देखी मैं भी अब दिखाता हो वापस आ इस लिए मैंने बोला था आपको सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट पिक्ट से इनको ने दिमाघ यह देखिए दोस्तों यह वाले जो इमेजेज हैं इनको आपको को अपने दिमाग में सेट करना क्यूंकि यह आपको टोटल बोडी सिर्पाइंश एरिया काउंट करने में मदद करेंगे क्योंकि यहां पर पर सबने आपको निकालने पड़ेंगे लुक्त क्यूशन सौल करोगे तो यहां से बोडी से टोटल सर्फेस एरिया परसेंटेज यहां से आपको फाइंड होंगे दोस्ता है कि चलिए वापिस अमने टॉपिक पर चलते हैं पक्रेंट फॉर्मला टोटल सर्फेस एरिया बर्ण जो भी टोटल बोडी से प्रसेंटेज थे वह यहां पर हमें नहीं लिखना है और तिन्हों का मल्लीटेप्लाइज परयाप्त होता है या जो मामाउंट प्रापत करने करते हैं उसका अब और देखे दोस्तों डैफ is प्रस्ट आपके पास आया है उसका डैफ स्च्च है उडे फडायका अनदर ट्वंटी फोर होते हैं दोस्तों ट्वंटी फॉरम हांथ केंदर आपर आपको जो प्रूड आपने कल्कुलेट किया है उसका फप half of the fluid जैसे कि आपने 2000 fluid calculate किया है तो उसका आधा यानि कि 1000 ml आपको देना है first 88 hours first eight hours के अंदर आपको first eight hours यह दिमाग में रखे का दोस्तों first eight hours के अंदर आपको जो है आधा fluid देना है और जो बचा हुआ 1000 ml है वह आपको देना है next 16 hours 16 plus eight is equal to 24 hours 24 hours यानि कि एक दिन के अंदर आपको जो fluid आपने calculate किया है with the parkland formula वह उसमें आपको first eight hours के अंदर half fluid देना है और half fluid देना है आपको 16 hours के अंदर day second के अंदर आपको क्या करना है day second के अंदर आपको colloid aid करना है अलग अलग परकार के जो भी colloids है वह आपको एड़ करना है ताकि जो protein का जो हमारे burn के अंदर protein जो damage हुआ है उसका आपिस replacement किया जा सके तो दोस्तों आज का हमारे topic यहीं समाफ होता है कल फिर हाजिर होंगे एक नए topic के साथ इस topic से related mcq पाने के लिए हमारे इंस्टा पेज पर हमें follow करें link description में मिल जाएगा तब तक के लिए देखते रहें medical surgical nurse और like करें subscribe करें और bell icon को दबाना ना भूलें तब तक के लिए thank you